पांच अनात बेहनों ने बांधी फौजी भाई को राखी दीदी क्या बात है तारा? किसी ने बाहर कुछ कहा क्या? तो फिर क्या बात है? दीदी हमें भी एक भाई चाहिए जिसको हम भी राकी बांध पाए। फिर वो भी हमें तवफा देगा ना? अपनी बेहनों की बात सुनकर मिताली, मोहिनी और वर्षा बस चुपसी रह गए मिताली, मोहिनी, वर्षा, मोना और तारा पांचो बेहने थी ना उनके माबाप थे और ना ही उनका कोई भाई पांचो बेहने ही एक दूसरे का सहारा थी मिटाली और मोहिनी बाहर सड़क से ही घुड़ा बीन-बीन कर बेचती थी जिससे कि उनका पेट भर पाता था और पांचो बेहने बस फुटपात पर एक तिरपाल के अंदर गुजारा कर रही थी अब रक्षा बंधन आने वाला तो और पांचो बहनों का बाहर सड़क पर रक्षा बंधन की तैयारियां देख कर राखी का त्योहार मनाने का बहुत मन था लेकिन मिताली इसमें कुछ नहीं कर सकती थी इसलिए वो अपनी बहनों से बोली तारा, मोना, भाई क्या बाजार में बिकते हैं जो तुम परमाईश करो और मैं उसे पूरा कर दू चलो घर में अंदर बैठो और वर्शा दीदी के साथ घर का खयाल रखो तुम्हें भूक लगी होगी ना हम दोनों अभी आज के खाने का इंतिजाम करते हैं मिताली और मोहिनी दोनों ही ऐसे बोल कर अपने घर से निकल गई अभी वो कुडा कच्रा बीनने के लिए बाजार में ही आई थी कि तभी उन्हें भी बहत सारे बहन भाई बाजार में देखने को मिले सभी तरफ राकी का ही सामान मिल रहा था मिताली और मोहिनी के पास से ही दो बहन भाई गुजरे भाया मैं नहीं जानती हूँ इस बार तो मैं आपसे राकी पर वही तौफा लूँगी जो मैंने बोला है अच्छा अच्छा ठीक है तौफा तो मैं तुझे दे दूँगा लेकिन बुद्धु अभी राकी तो खरीद ले खरीद रही हूँ भाया अपने बुद्धु किसको बोला वो तेरे पीछे कोई था अच्छा अभी बताती हूँ दोनों भाई बहन में ऐसी मीठी सी अनबन को देखकर मिताली और मोहिनी का मन भराया और मोहिनी मिताली से बोली परिवार भी किस्मत वालों कोई मिलता है न काश कि हमारा भी कोई भाई होता दी दी तो हम उसे राकी बानते और अक्षा बंधन भी मनाते सही कहां हमारे नसीब में ये खुशी लिखी हुई नहीं है मिताली और मोहिनी भरे बाजार में अपना काम करने लगी उन्हें जहां कहीं भी कोई खाली प्लास्टिक बोतल पनिया या कूड़ा कच्रा मिल रहा था वो सब कुछ बीन रही थी कुछ देर अपना काम करने के बाद दोनों बहनों ने उस कबार को बेच दिया और उससे मिले हुए 30 रुप्यों से वो अपना घर खाना लेकर गई मोना तारा और वर्शा आजाओ हम खाना ले आएं तीदी आप क्या लाई है दाल चावल है आजाओ पांचु बहने 30 रुपे के लाए हुए दाल चावलों के इर्द गिर्द को बैठ गई और उन्होंने खाना बनाया ऐसे ही उनके दिन गुजर रहे थे गरी बहने ऐसे ही अपना गुजारा करती थी उनकी सिंदगी मुश्किलों से भरी हुई थी अभी वो बस खा पी कर ही निप्टी थी कि तभी तेज बारिश शुरू हो गई अरे नहीं बारिश हो रही है दीदी अगर ज़्यादा बारिश होई तो हमारे तिरपाल का घर तूट भी सकता है हाँ सही कहाँ एक काम करो मेरी प्यारी बेहनों इस घर से निकल जाओ और तिरपाल को भी निकाल दो इससे पहले कि इसे कुछ नुकसान हो सभी बेहनों ने अपनी बड़ी बेहन की बात को माना और वैसा ही किया वो सभी तरपाल से निकल आई और उस तरपाल को भी उन्होंने उतार दिया तेज बारिश की वज़ह से वो पूरी तरह भीग चुकी थी दीदी अब हम कहां जाएंगे चलो अभी तो फिलाल किसी चपर वगेरा के नीचे ही कोई जगा देखते हैं पांचो बेहने भटकने लगी चलते चलते उन्हें एक बंद दुकान दिखाई दी जिसके आगे एक पाटिया थी और सर पर चपर पांचो बेहने वहीं बैठ गई और बारिश के थमने का इंतजार करने लगी दीदी माँ बाबा हमें छोड़कर क्यों चले गए क्योंकि उनका इस दुनिया में समय खत्म हो गया था दीदी मैंने सुना है कि भाई माँ बाबा के बाद बेहनों का सहारा होते हमारा तो कोई भाई नहीं है इसका मतलब हमारा कोई सहारा भी नहीं है क्या पागल किसने कहा कि हमारा कोई सहारा नहीं है जानते नहीं हो क्या जिनका कोई नहीं होता उनके भगवान होते और जिनका सहारा ही भगवान हो उन्हें किसी की क्या जरूरत मिताली ऐसे ही समझदारी से अपनी बेहनों को समझाती रहती थी ऐसे ही उनके दिन गुजर रहे थे जब बारेश शान्त हुई और सड़क पर भरा हुआ पानी उतर गया तब उन्होंने फिर से एक खाली जगह देखकर अपना तंबू लगाया और अपने रहने का इंतिजाम किया ऐसे ही सलसला जारी था और आज रक्षा बंधन का दिन था सभी तरफ बाजार में चहल पहल हो रही थी और ऐसे में आज के दिन बाजार में ही एक फॉजी मुकल भी घूम रहा था मुकुल ऐसे सोचते हुए ही एक याद मिखो गया सभी जवान सुनो अपनी बेहनों से राकी बनवाने के लिए तुम्हें बॉर्डर से दो दिन की चुटी मिल रही है जाओ और जाकर अपनी बेहनों के साथ समय बिताओ कैप्टेन मुझे कोई चुटी नहीं चाहिए मुकुल ऐसे ही बोलते हुए बाजार में घूम रहा था कि तभी उसे किसी के चिलाने की आवास आई मुकुल ने उस आवास का पीछा किया तो देखा कि कुछ लड़के दो लड़कियों को छेड़ रहे हैं और वो दोनों लड़कियां कोई और नहीं बलकि मोहिनी और मिताली थी हेई कौन हो तुम कौन है रे अरे अर्मी ओफिसर भाग वनना ये तो बहुत मारेगा दोनों लड़के भागने लगे लेकिन मुकुल ने उन्हें नहीं बक्षा उसने उन्हें पकड़ा और खूब पीटा लड़कियां छेड़ोंगे तो माफ कर दो भाई आगे से लड़की छेड़ना तो क्या आख उठा कर भी कोई लड़की नहीं देखेंगे मुकुल ने उन्हें सुधार कर भगा दिया बहुत बहुत शुक्रिया साहब आपने हमारी मदद की आपकी वज़े से अब ये दरिंदे सुधार जाएंगे मिदाली और मोहिनी मुकुल का शुक्रियादा करने लगी कि तभी मोहिनी की नजर मुकुल की कलाई पर पड़ी एहरे साहब आज तो राखी का तेवार है हर भाई के हाथों मेरा आखिया सज रही है आपकी कलाई क्यों सुनी पड़ी हुई है क्योंकि मेरी कोई बहन नहीं है और तो और मुझे इस सब का कोई शौक भी नहीं है क्या सच हाँ ऐसे क्यों पूछ रही हो वो इसलिए क्योंकि हमारा कोई भाई नहीं है लेकिन हमारा बहुत मन करता है कि हम भी राखी का तेवहार मनाया करें मिताली की बात से मुकुल को भी हसास हुआ वो उन बहनों का दुख समझ पा रहा था मोहिनी और मिताली ऐसे बोल कर जाने लगी कि तभी उन्हें मुकुल ने रोक लिया और रुको क्या कहा तुमने तुम्हारा मन करता है लेकिन कोई भाई नहीं है देखो तुम चाहो तो मुझे अपना भाई समझ कर तुम मेरे राखी बान सकती हो क्या सच लेकिन अभी तो आपने कहा कि आपको ये सब पसंद नहीं है हाँ वो बस मैंने ऐसे ही बोल दिया मुकुल की बात पर दोनों बहने मुस्कुराने लगी ठीक है भाईया अब आपकी बहने आपको राखी बाह देंगी लेकिन हमारे पास राखी खरीदने को पैसे नहीं है अरे तुम चिंता क्यों करती हो तुमारा भाई बहुत अमीर है चलो मैं तुम्हें राखी दिलवाता हूँ मुकुल ने अपनी बहनों को राखी दिलवाई उसने दो राखिया खरीदी लेकिन भाईया दो नहीं पांच राखिया लो आपकी और बहने भी इंतजार कर रही है मोहिनी और मिताली ने राखिया ली और फिर वो मुकुल को अपने तंबू वाले घर में लेकर आई ये तुम्हारा घर है? हाँ क्योंकि हमारा इस दुनिया में कोई नहीं है भाईया आईए आप अंदर आईए मुकुल अंदर आया तो उसे अपनी तीन तीन और बहने मिली जिन्हें देखकर मुकुल बहुत खुश हुआ पहले बच्चियां उससे डर रही थी लेकिन बाद में अपनी बड़ी बहनों को देखकर उनका डर खत्म हो गया तारा मोना देखो हमारे भाईया आए हैं तुम हमेशा कहती थी ना एक भाई के लिए अब बांधो इने राखी आप सच में हमारे भाईयाओ आप हमें मा बाबा की तरह केला तो नहीं चोड़ोगे न बिल्कुल भी नहीं चलो अब जल्दी से अपने भाई के राखी बांधो मुकुल के खुशी खुशी पाँचो बहनों ने राखी बांधी यह लमहा मुकुल और पांचो अनात बहनों के लिए अनमोल था राखी के बाद मुकुल उन्हें बाजार लेकर गया यहां से जो अच्छा लगे वो खरीद लेना मेरी तरफ से वो ही तुमारे लिए तोफ़ा होगा मुकुल ने अपनी बहनों को कपड़े वगेरा दिलवाए जिसके बाद वो उनसे बोला अब तुम मेरे साथ मेरे घर चलो यहां ऐसे रहना सही नहीं है मैं तुम्हें अपने घर में रखूंगा पांचो बहनों ने अपने भाई की बात को मान लिया और वो उसी के साथ चली गई मुकुल ने उन्हें गाड़ी में बठाया और खूब घुमाया उसके बाद जब दो दिन पूरे हुए तो वो फौज में वापस लोट गया पांचो बहने उसका घर आने का इंतजार करती थी अब उनकी जिन्दगी बदल चुकी थी अमीर भाई की बदौलत अब उनके पास वो सब था जिसकी उन्हें खौहिश रहती थी और अब सब कुछ बदल चुका था